नमस्कार दोस्तों, awesome collectives में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने जीवन में एक ऑसम लाइफ स्पेंड कर रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, श्री कृष्ण की कृपा सभी भक्तों पर बरसती रहे, हमारी यही कामना है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि श्री कृष्ण के अनुसार वो कौन सी चार बातें हैं जो कलयुग में ज़िंदगी आसान बना सकती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके जीवन में भी कष्ट और समस्याओं का अंत नहीं हो रहा है तो यह जानकारी केवल आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, तभी आप इस वीडियो का लाभ उठा पाएंगे। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दें, ताकि इसी प्रकार की जानकारियाँ हम आप तक पहुँचाते रहें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कई नीतियों के उपदेश दिए हैं जो आज कलयुग में भी सार्थक हैं। आधुनिक जीवन में सफलता का अर्थ पैसा और सुख सुविधा की चीज़ों से जुड़ा हुआ है। आप जितना भी धन कमा लेंगे, दुनिया आपको उतनी ही कामयाबी कहे कामयाब कहेगी। अंधाधुंध पैसा कमाने की होड़ में कोई व्यक्ति ये नहीं सोचता कि उससे भौतिक दुनिया की सुख सुविधाएं कमाने के कारण कितने पाप हो गए हैं। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री श्री कृष्ण ने कई नीतियों के उपदेश दिए हैं। इनमें बताए गए एक श्लोक के अनुसार जो मनुष्य ये चार आसान काम करता है उसे निश्चित ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। ऐसे मनुष्य के जाने अनजाने में किए गए पाप कर्म माफ हो जाते हैं और उसे नर्क नहीं जाना पड़ता है। आइए दोस्तों, जानते हैं उन कर्मों के बारे में। पहला है दान। दोस्तों, दान हर व्यक्ति करता है अपनी सामर्थ्य के अनुसार। दान करने का अर्थ है कि किसी ज़रूरतमंद को वो चीज़ निःशुल्क उपलब्ध करवाना जिसे पाने में वो असक्षम है। दान करने से पहले या बाद किसी को भी दान के बारे में नहीं बताना चाहिए। दान की हमेशा दान को हमेशा ही गुप्त ही रखना चाहिए। दूसरा है आत्मसंयम। कई बार ऐसा होता है कि हमारा मन और दिमाग दोनों विपरीत दिशा में चलने और हम अधर्म पर बैठते हैं। गीता में दिए गए ज्ञान के अनुसार मन को वश में कर लेने से व्यक्ति द्वारा किसी पाप को करने की संभावना रहती है। तीसरा है सत्य बोलना। कलयुग में सत्य और असत्य का पता लगाना मुश्किल हो गया है। किसी भी व्यक्ति को बात को सुनने मात्र से ही ये नहीं कहा जा सकता है कि वो झूठ बोल रहा है या सच। अगर आपने भूतकाल में कोई गलत काम किया है तो आप शेष बचे जीवन में हमेशा सत्य बोलकर पाप का प्रायश्चित कर सकते हैं।
चौथा है ध्यान या जप। आधुनिक काल में ऐसे लोग बहुत कम बचे हैं जो रोजाना ध्यान करते हों। पूजा पाठ भगवान को प्रसन्न करने के लिए नहीं, बल्कि स्वयं या स्वयं से मिलन करवाने के लिए की जाती है। आत्म ध्यान करके हम आत्म साक्षात्कार कर सकते हैं। नियमित रूप से स्वच्छ मन से जप या ध्यान ध्यान करने से भूल से हुई गलतियों से पाया पार पाया जा सकता है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और comment बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।